हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Vyanjan Vatika Rasoi में। आज हम बनाएँगे बहुत ही स्वादिष्ट इमली और खजूर की खट्टी मीठी चटनी। इस चटनी का यूज़ आप समोसे के साथ, दही बड़े के साथ या फिर चाट बनाने में भी कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए चाहिए इमली 100 ग्राम, सौंठ पाउडर आधा चम्मच, जीरा पाउडर एक चम्मच, शक्कर दो बड़े चम्मच, खजूर 100 ग्राम, गुड़ डेढ़ सौ ग्राम। सूखे मसाले में लेंगे सौंफ एक बड़ा चम्मच, जीरा और साबुत धनिया आधा आधा चम्मच, नमक एक चम्मच, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच और काला नमक थोड़ा सा या वन बाय फोर टी स्पून, एक चौथाई चम्मच। अब सबसे पहले इमली को पानी में भिगो कर रख देंगे पाँच छः घंटे के लिए। इसी तरह से खजूर को भी अलग-अलग दोनों चीज़ों को भिगो कर रख देंगे पाँच छः घंटे के लिए। ये देखिए इमली हमारी भीग चुकी है। अब इसे हम मिक्सर के जार में पीस लेंगे, बारीक पेस्ट बना लेंगे। आपको ये ध्यान रखना है इसमें एक भी पीस नहीं होना चाहिए। अब हम इसे छान लेंगे एक छन्नी की सहायता से। ये देखिए कितना बढ़िया पेस्ट तैयार हो गया। अब इसी तरह से खजूर जो हमने भिगो कर रखे थे उन्हें भी हम इसी तरह से मिक्सर के जार में पीस लेंगे, बारीक पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया पेस्ट तैयार हुआ है। अब खजूर और इमली के पेस्ट को मिलाकर मिक्स कर देंगे। अब एक पैन गरम करेंगे, उसमें आधा चम्मच तेल डालेंगे और जीरा डालेंगे आधा चम्मच। इसी में हम बड़ी सौंफ डाल देंगे, धनिया डाल देंगे, साबुत धनिया डालेंगे। साबुत धनिया का टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। अब इसमें इमली और खजूर का जो पेस्ट तैयार किया था हमने वो डाल देंगे। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और पाँच मिनट तक पकाएँगे। अब देखिए चटनी हमारी थिक होने लगी है, इसमें गुड़ डाल देंगे। गुड़ को क्रश करके डालिए। मैं छोटे छोटे पीसों इसमें क्रश कर लिया उसको। उसके बाद डालिए जिससे अच्छे से जल्दी मिक्स हो जाएगा। अब इसे 10-15 मिनट पकाएँगे।
ये देखिए, चटनी का कलर चेंज हो गया है। अब इसमें नमक डाल देंगे, काला नमक, सफ़ेद नमक और लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और थोड़ी सी हींग डाल देंगे। हींग मैंने बाद में डाली, आप चाहें तो फ्राई करते समय भी डाल सकते हैं। बाद में डालें तो इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। अब इसमें हमने शक्कर डाली है दो चम्मच, ये ऑप्शनल है। आप यदि कम मीठा पसंद करते हैं तो शक्कर मत डालिए। अब इसमें सौंठ पाउडर और जीरा पाउडर डाल देंगे। ये देखिए कितनी बढ़िया चटनी हमारी तैयार हो गई है। अब इसे एक बाउल में निकाल लीजिए। ये देखिए कितनी बढ़िया तैयार हुई है चटनी। इस चटनी का यूज़ आप समोसे, चाट या फिर दही बड़े के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो देखा आपने कितनी आसानी से हमने इतनी स्वादिष्ट चटनी तैयार की। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।